नमस्कार जी, सत्साइब जी, क्या नाम है बेंजी आपका? रेखा, बेंजी आप कहां की रहने वाली हैं? दिल्ली, बेंजी संत्रामपाल जी मारा से नाम दिक्षा आपने कब ली? बेंजी संत्रामपाल जी महाराज से नाम दिख्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करती थी? बेंजी फिर संत्रामपाल जी महाराज की सरण में आप कैसे आई? बेंजी संत्रामपाल जी महाराज जी से उन्होंने मुझे ग्यानगंगा पुस्तक दी ग्यानगंगा मैं पढ़ी पुस्तक काफी साल रखी रही मेरे घर मर दोजर बारे में जमन पढ़ी तब इत खराब हुई मेरी मैं बही ने बुक दिया देखती हूं उसमें क्या लिखा ऐ बेंजी संत्रामपाल जी महाराज से नामदिक्षा लेने के बाद सरदालों को बहुत सारे लाब प्राप्त होते हैं चाए वो आर्थे को बहुते को मानसे को या सारे को तो क्या संत्रामपाल जी महारा से नामदिक्षा लेने के बाद आपको भी कुछ ऐसे लाब प्राप्त तो बस्वामे कोई पुछ नि कर सकती ती मेरे को उल्टी होती जयता उल्टी करते में इतवपित खराव जाती ती तो मुझे ऐसे मरीज्यों की तरह मतर उठाय के लिया जाता था ऐसी हालो जाती ती मुझे बहुत बुछ यहां से पिर मैं संत्राप्ण जी महराजी को आई हू तो आपको जब ही मानुगी में, जब मेरी उल्टी बंद कर दें, और सर में जर्द चक्कर, और मैं खाना खा भी नी सकती, न बोल सकती किसी से सफर में, तो अब ऐसा है, अब मैं जाती हूँ, कहीं पे भूमने, तो बस मैं बोलती हूँ, खाना भी खाती हूँ, न कुछ मेरी दस्ते लगेते मेरे को, तो मैं साम के टाइम 11 बच गेते रात, सब को देख देख गर भी आये, काफी उनने दभाई दूरी करी मेरी, नहीं ठीक हूँए मेरे को, कुछ भी फादा नहीं पड़ मुझे हूँ, मुझे हूँ बढ़ती किया, दिल्ली में माभी हूँ पर भी आज़ बच गए, कोई फादा नहीं हूँ हूए मेरे को, उसके बाद फिर मेरे हश्मेंट हो अज़ बढ़ती कराएंगे, लेकिन हमने संतरांपाली महाराच जी से अढ़ता करी, फोन नम्मर आते हैं नीचे, बढ़ते हैं तो नीचे यह बढ़ती नेचे यह बढ़ संतरांपाली महाराच जी हमारी मिष्च की तवियत खराब हो गया ज्यादा और ठीक नहीं है, बढ़ती और दस्त बंद नहीं हो रहे हैं, जब बढ़ती कीजिए और सब ठीक हो जाएगा उसी समय से बढ़ हो गया मुझे, ना कोई बढ़ती ना दस्त बुल भी नहीं नहीं कुछ भी परिशाई नहीं है और ना कोई सर्दर्द होता ना कोई भुख न खान सी कुछ भी नहीं और मेरी दवरानी है, मेरे सिघ्च जोटी है गौनों नहीं है प्री दिख्वा मेरे से दो महिने बाद मी ली थी, मेरी दवरानी की अचानकी तवीत राब हो गई थी, बताई और गुर्दे में भी बताई उनके मतलब काफी मतलब सारी पेट में उकाता काफी भरा हुआएगे अचानक जी गैरिशी रहींगे मतलब यह बताई डॉक्टर ने की चल कैसे रहींगे और अपने आप चल कराईगे लेकिन आप ऑपिष्ण की बोला तक आपको एक दो ौताई पेष्ण की लिए पेशी जमा करने और अपिश्न करने पर जरूलिल जरूल इज़ुद जबइगी जब हिए और नी जासाँ दो इस प्रही बढ़ती कराईगे लेकिन हम ने बढ़ती ने कि अट्रॉण कर रही हो पनी दृरानी को तो घर्ष्ण कराई की अपिछ पर क्या सकता हुए आज दुरुबीनवाल मुष्ध इंदेसा को आजञ इसे अधी सबके टालतों। संत्रामपाल जी महराजी के कारड उनकी दिछ्छा में आने से ही हमारी दौराने की सारी पत्रियां ठीक हो गई हैं और ना कोई ऑपरेशन कराना परा ना कुछ भी कराना परा सिर्फ संत्रामपाल जी महराजी की दया से ही ठीक हो गई हैं बल्कुल मेरे पापा को बुखार एक हटी सी बुखारा आटे परा के उनको फालसमार गई है लेके लिके नहीं चोटी भावी है उन्होंने मुझे ओनगे दिदी पापा जी गाता महोटेडा हो रहाए है मैं कि ऐसे कैसे हो सकता है दीदी देखो आप आके देखना और महुटेड़ा हुरा काफी ज्यादा हम ने देख में गई सुवे मौनिंग में ट्रहन से गई जब देखा मैंने जागा तो पापा जी अचाना की लग गया और सर मेरा हाथ अचाना की लग गया तो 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 में अलीगड मलखान होस्पीटल है महाँ पर चेक कराया अपने पापा जी के सर तो महाँ पर उस डॉक्टर ने कहा था सड़ चुका था पूरा सर मेरे पापा जी का और आदे शरीर को लख़ो मार गया था अब संत्रामपाल जी महाराजी की दया से बुलकुल ठीक हैं और ड पताय कि आपकी देवरानी के अलग अलग जगए 25 पत्रियां थी वो भी संत्रामपाल जी महाराज की किरपा से बगार ऑपरेशन के ठीक हो गई यह एक अद्भू चमतकार है और आपके पापा का सर जो सड़ गया था उन्हें डॉक्टर ने मिरत घोसित कर दिया था संत्राम ऑपाल जी महाराज जी से जूड़िये सत्संग सुनियए ग्यान गंगा पुस्तख पड़िये सारा ज्यान जानिये उसके बादी संत्रामपाल जी महाराज से लेख इस किसा कोति भी से साधर नहीं सकते हो जा रहने वालए नाम दिच्छा के इंदर महीं बता देंगे आप मासे संद्रामपाली से आप दिच्छा ले सकते हो धन्यवाद बेहन जी सत्साहिब जी सत्साहिब जी